गाजा में इसराइल की खुरूरता बढ़ती जा रही है और इसे रोकने के लिए इसराइल का समर्थन करने वाला अमेरिका तक आगया आगया है अमेरिका के अलावा कई अन्य देश और विश्विद्यालों में पढ़ने वाले स्टुडेंट्स अपना अपना दिरोज जता रहे हैं हाला कि इन सब को अंदेखा करता हुआ इसराइल गाजा में अपने सैन्य अभ्यान को आगे बढ़ाता जा रहा है अब तुर्की के राज़्टपती रेसेप तैप एर्दोगन ने बीटे तिन चेतावनी दी कि अगर गाजा पट्टी में इसराइल की जीत हुई तो वो तुर्किये को निशाना बनाएगा एर्दोगन ने अंकारा में एक संसदी समू की बैठक के दौरान कहा कि इसराइल गाजा में नहीं रुकेगा और अगर इसे नहीं रुका गया तो ये दुष्ट राज अनातोलिया को निशाना बनाएगा एर्दोगन ने कहा कि हम हमास के साथ खड़े रहेंगे जो अपनी जमीन की आजादी के लिए लड़ रहा है और अनातोलिया की रक्षा करता है उन्होंने कहा कि हम एक बार फिर घोश्रा करते हैं कि हम अपने पूरे अस्थितों और संसादनों के साथ फिलिस्तीन और फिलिस अधिक का समय लग गया। अधिकारिक हस्तक शेप की घोशना का फैसला लिया है। तक उसे चेतावनी दे चुका है कि अगर वो गाजा में नरसंगार करता है तो वो उसकी मदद बंद कर देगा। इसके बाद भी इसराइल मानने को तयार नहीं है। इसराइल का कैना है कि वो हमास को खत्म करके ही मानेगा। हलाके हमास भी अकेला नहीं है। उसे भी इजबुल्ला और हूती का भरपूर साथ मिल रहा है। ऐसे में आप ये युद्ध कहां जाकर थमेगा। इस बारे में अभी स्पश्युद से कुछ कहा नहीं जा सकता है। का । विश्धार कॉ कहा. एन्यंग का वा र former我 में काया थे इस फतुर कहा नहीचुद अर्ड़ोञटर कहुछ सब्सलिपका, पुरम, कपर में एंदीन ।